Finally, जिहां दोस्तों, finally चुनाव आयोग जागा है। चुनाव आयोग ने कोई कदम उठाया है और कोई statement भी उनका सामने आया है। मैं और आप हमेशा एक सवाल पूशते रहते हैं। आप लोग भी कमेंट करके पूछते रहते हैं कि चुनावायोग क्यों एक्षन नहीं लेता है, हम भी पूछते रहते हैं कि आखिर चुनावायोग कहा है, इतनी जादा चीजे खराब हो रही है चुनाव के दौरान और चुनाव से पहले सब आपके सामने हैं, नेताओं की बय लेकर चुनाव आयोग ने एक सकती बरती है और चुनाव आयोग ने जेपी नज्डा भरती जंता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष साहब को नसीहत दिया है यानि कि बीजेपी पर नसीहत दिया है दिया है साथ में कॉंग्रेस को भी नसीहत दिया है क्यों नसीहत दिया है तो चली आपको इस खबर में बताते हैं लेकिन उससे पहले आपको बता दे कि नेताओं ने इस साल जिहां 2024 के लोगसभा चुनाब में अपने विवादित बयानों की जो लाइने हैं जो लड़िया है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं इतनी जादा नफरती भाशन इतना जादा कमिनल बाते इससे पहले कभी किसी चुनाब में देखने सुनने को नहीं मिला है देखने सुनने को मिला है 2014-2019 में लेकिन अब तो रिकॉर्ड हाइस्ट हो चुका है सारे रिकॉर्ड को तोड़ते हुए कमिनल बातों की जो बहुचार है वो कर दी गई लेकिन चुनावायोग तब भी चुप रहा तब भी खामोश रहा लेकिन जब आप आवाज उठाएंगे हम आवाज उठाएंगे तो चुनावायोग को चुपी तोड़ना पड़ेगा क्योंकि आप चुप कब तक रह सकते हैं आपकी चुपी से समाज में शाफरत और घिर्णा से बचिये फसाद से बचिये लड़ाई दंगे से बचिये इन तमाम चीजों से बचिये लेकिन अब जो चुनावायोग ने कहा है वो बहत important बाते कही हैं सबसे पहले में आपको चुनावायोंग का यह बैान सुनाना चाहूंगी कि चुनावायोंग ने क्या नसीहत दी है और किस तरीके की बाते कही दरबधान पर गलत न बूलें साथ ही संप्रधाईक बयान देने से भी बचे संप्रधाईक बयान जो है वो आप ना दे आयोग ने भाजपा कॉंग्रेस को नसीयत दिये चीवी 9 लिखता है कि राजनेतिक दल चुनावों में जनता को अपने पक्ष में करने के लिए हर तरकीब अपनाती है वो तो सबको पत है आप बताईए मत आगे आपको बता दे दोस्तों कि इस वज़र से लेकर जिस तरीके से हिंदू मुसल्मान पाकिस्तान और ना जाने चोर उचक्का जितनी गंदगी है सारी इन लोगों ने सब कुछ जिया सब कुछ इस्तमाल कर लिया है जाती भाषा धर्म सेना और संभी आयोग ने इन दोनों ही पाटी के अध्यक्ष को आरे हात लेते वे कहा है कि आप मर्यादा बनाकर रखिए आपचारिक नोट जारी करने का निर्देश भी जारी कर दिया है क्योंकि इतनी जूट फरेवाली बाते करी जारी है दोस्तों कि जिसका की कोई मतलब ही नहीं बनता लेकिन चुनाव जीतनी के लिए सब किया जा रहा है निर्वाचन आयोग ने भारती जनता पाटी और इसके स्टार प्रचारकों को धार्मिक और संप्रदाई का धार पर चुनाप्रचार करने से दूर रहने के निर्देश दिये हैं कॉंग्रेस को भी ऐसे ही कहा है कि आप तरफ से भी ऐसा कोई भी बयानबाजी गलत धारना जो है वो ना बोला जाए भारत की संबेदान को खत्म किया जा सकता यह सब बाते आप इस्तमाल ना करें लेकिन मैं चुनाव आयोग जी से एक दरखास्त करना चाहूंगी एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि संबेदान खत्म करने की बात तो भारती जनतापाटी कि कई निता सार्वजनिक मंज से कह चुके हैं फिर आप उन पर क्यों एक्षन नहीं लेते हैं क्यों नहीं कहते हैं कि आप जो है चुनाव लड़ने के लायक नहीं है उनका नॉमिनेशन क्यों रद नहीं करते हैं कई ऐसी वीजिय कर देंगे, हिंदू राष्ट बना देंगे, फलाना कर देंगे, ठिमकाना कर देंगे, लेकिन आप कह रहे हैं कि गलत बाते मत करें, चुनाव, मतलब संबेदान खत्म कर दिया जाएगा भाजपा की तरफ से, तो आप जरा छानवीन कीजिए और भाजपा की निताओं के बयान को सुनिए, फिर उसके बाद बात कीजिए, कि कितने धडले से इन लोगों की तरफ से कहा जा रहा है, कि संबेदान खत्म कर दिया जाएगा, दोस्तों आपको बता देंगे, कि कॉंग्रेस अद्यक्ष मलीक अरजुन खड़गे से चुनाव आयोग ने कहा है, कि डिफेंस फ स्टार केंपनरों की ओर से समाज को बाटने का कोई विबयान नहीं दिया जाए, अने था आयोग प्रचार करने पर पावंदी लगा देगा, धर्म से चुड़े विवादित बयान पर स्टार केंपनरों द्वारा दिये गए बयानों पर आप जो है, वो रोक लगाईए, तो फिलाल चुनावायोग ने कुछ तो बोला है, इससे पहले भी कहा था, कि अब जो बाकी चड़ने हैं, उसमें थोड़ा अच्छी बाते कीजिए, जिसे कि लोगों को एक अच्छा मैसेज जा, एक अच्छी नेरेटिव सेच कीजिए, लेकिन तब भी नहीं माना, आपकी बा इससे जादा लाइक, शियर और सब्स्ट्राइब करने, बिल्कुल भी ना पूले,